बात 2001 की दुनिया ने नए मिलेनियम में कदम रख चुकी थी इससे ठीक 10 साल पहले 26 दिसंबर 1991 को सोविज संग के तूटने की ओपचारिक गोशना के साथ अमेरिका सीत यूद को जीत के दुनिया की अकेली मासक्ती बन चुका था यह दोर था खालिस अमेरिका 1991 का पहला खाड़ी यूद चो गलोशिया में वे यूद में अमेरिका अपनी अधित्ती सेनी तागत की बूते न्यू वर्ल्ड ओर्डर बनाने में जुठा था तबी तारीक आई 12 सितंबर 2001 की अमेरिका के पॉले पॉसो मुझातूधिन ओसमा बिन लादे ने अमेरिका पर ही दुनिया का सबसे बिशन आतंकी अमला किया यह 9-11 के नाम से अमेरिकी लोगों के मानस पर हमेशा के लिए छप गया दुनिया इस से पहले ऐसा कभी आतंकी अमला नहीं देखा था अमेरिका के तीन हवाई हड़नों से उड़े चार विमानों को ओसमा के ट्रेड आतंकी ओने हाईजेक कर लिया था इसमें बॉस्टन से उड़े दू विमानों को मिसाहिल बना कर 11 से 18 मिंट के अंतराल में मैन हेंडन वर्ल्ड ट्रावर्स को उड़ा दिया गया था वासिंग्टन डी-सी के करीब डियूलिस एक्सपर्ट एयरपोर्ट से उड़े विमानों में पेंटागन बिल्डिंग के दक्षिनी पच्ची मिसे में क्रेस कर दिया गया था अमेरिकी राष्टपती की शुर्कसा करने वाले सिक्रेट सर्विस के एजेंसी राष्टपती जौर्स बुस को कई गंटों तक एयरपोर्स वन में लेकर अमेरिका के आस्मान में उड़ान बढ़ती रहे इस दोरान एप 16 लड़ाकोई विमानों की उनकी सुर्कसा तैनात कर दी गई अलकाइद के आतंगियों ने 12 सित्मबर दूजर एक को अमेरिका के सबसे बड़े सहर नियूरोग के वर्ल्ट रेड सेंटर WTC के दोनों टाउरों पर यात्री विमानों को मिसाल बना कर अमला किया था WTC के नौर्थ ताउर से पहला विमान टक्राने में के 17 मिनट बाल साउर टाउर से टक्राने जाता दूसरा विमान यप पीसन आतंगिया मिलेने WTC के दोनों टाउर ही नहीं बल